bollywood के वो पांच अधूरे इश्क जो आज भी करते हैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत। कोई था अलग अलग एक्ट्रेसों के पीछे पागल, तो दूसरे नंबर वाला कपल रहा नौ साल तक एक साथ, और चौथा वाला तो आज भी अकेला ही घूम रहा है। नंबर छह, रवीना अक्षय। दरअसल नब्बे के दशक में अक्षय कुमार और रवीना टंडन ने अपनी जबरदस्त केमिस्ट्री से कई फिल्मों में चार चांद लगाए थे। दोनों के बीच प्यार इतना बढ़ गया था कि कपल ने सगाई कर शादी करने का फैसला ले लिया था। कहा जाता है कि दोनों के रिश्ते में दरार आने के पीछे की वजह एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी थी। इस पर बात करते हुए खुद रवीना टंडन ने एक इंटरव्यू में कहा था कि मैं उस वक्त बहुत ज्यादा खुश थी। साथ ही ये भी सोचा था कि जिस दिन मेरे फिल्म शूट का आखिरी दिन होगा उसी दिन हम शादी भी कर लेंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। बाद में अक्षय ने शिल्पा शेट्टी को भी छोड़ दिया और ट्विंकल खन्ना से शादी कर ली। नंबर पांच, रणबीर दीपिका। एक वक्त था जब रणबीर कपूर और दीपिका पादुकोण के रिश्ते की चर्चा हर तरफ होती थी। दीपिका ने तो रणबीर के नाम का टैटू भी अपनी बॉडी पर बनवा लिया था, लेकिन यह रिश्ता ज्यादा समय तक टिक नहीं सका और कैटरीना के साथ रिश्ता रखना के चक्कर में रणबीर ने दीपिका को छोड़ दिया। आज दीपिका रणवीर सिंह के साथ अपनी शादीशुदा जिंदगी में बेहद खुश हैं, तो वहीं रणबीर कपूर ने भी कैटरीना को छोड़कर आलिया भट्ट के साथ शादी कर ली। नंबर चार, सलमान ऐश्वर्या। जब भी bollywood में अधूरे प्यार की दास्तां बयां की जाती है तो सबसे पहले सलमान खान और ऐश्वर्या राय का जिक्र होता है। फिल्म हम दिल दे चुके सनम के सेट पर शुरू हुई सलमान ऐश्वर्या की प्रेम कहानी का दुखद अंत हुआ था। एक रिपोर्ट के अनुसार ऐश्वर्या ने सलमान के गुस्से से परेशान होकर उनसे अलग होने का फैसला किया, जिसके बाद ऐश्वर्या ने साल 2007 में अभिषेक बच्चन से शादी कर ली और भाईजान आज भी सिंगल है। नंबर तीन, शाहिद करीना फिदा। और जब विमेड जैसी फिल्मों में काम कर चुके शाहिद कपूर और करीना कपूर ने एक दूसरे के साथ जिंदगी बिताने का फैसला किया था। फिल्म टशन के दौरान करीना सैफ अली खान के नजदीक आती गई और शाहिद से दूर होती चली गई। एक दूसरे से अलग होने के बाद करीना ने सैफ अली खान से शादी कर घर बस लिया, तो वहीं शाहिद कपूर ने मीरा राजपूत से शादी कर ली। नंबर दो, जॉन बिपाशा। लगभग नौ साल के लंबे रिलेशनशिप और साथ में रहने के बाद जॉन अब्राम और बिपाशा बसु ने अलग होने का फैसला किया। खबरों की माने तो दोनों शादी करना चाहते थे, लेकिन पर्सनल बातों को लेकर दोनों में अनबन होने लगी, जिसके बाद दोनों ने ब्रेकअप करने का फैसला किया। बिपाशा ने एक्टर करण सिंह ग्रोवर से शादी कर ली और जॉन भी अब अपनी शादीशुदा जिंदगी में काफी खुश हैं।
नंबर एक, अमिताभ Rekha. इस लिस्ट में अमिताभ और Rekha का जिक्र ना हो, ये कैसे हो सकता है भला। दोनों ने दर्जनों फिल्में साथ में की और उस वक्त अमिताभ और Rekha की जोड़ी ऑन स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन दोनों ही तरफ सुपरहिट थी। जहां Rekha ने अमिताभ के साथ अपने रिश्ते को कभी नहीं छिपाया, तो वहीं अमिताभ ने इसके बारे में हमेशा चुप्पी ही साधी। दोस्तों, इनमें से कौन सी जोड़ी ऐसी थी जिसके टूटने का दुख आपको सबसे ज्यादा हुआ? कमेंट करके जरूर बताएं।